Hello everyone, good morning guys, have a good day, कैसे हो? I hope आप सभी अच्छे होंगे, अपना ख्याल जरूर से रख रहे होंगे यह जो reading करने जारी हूँ, इसमें हम चेक करेंगे आपके partner की feelings, क्या है आज morning में early morning क्या सोच रहे हैं आपके partner आपके बारे में, आपके रिष्टे के बारे में और आज की दिन क्या कुछ chances है, possibilities है आप दोनों के बीच होने का, यही जानने की कोशिश करेंगे हम तो चलिए focus अपने question पर बना कर रखिए, साथ में universe पर जरूर कर लीजेगा कि वो आपको इस reading के थ्रूप सही guidance दे, अपको clarity परवाइड कर रहा टाइम निस है, कभी भी आप इस reading को watch कर शकते हो, जब भी आपके सामने show होती है gender specific reading नहीं है, ठीक है universe मुझे बताएं, मेरे वीवर्ष के partner की feelings आज morning में क्या है, early morning मेरे वीवर्ष के partner क्या सोच रहे मेरे वीवर्ष के पारे में ध्यान दे से उन पर page of swords जे मिला एलिवर्ष, ओके, आपके partner जैसे होकर उठे है, वैसे ही आपके partner आपको stalk करते हुए दिखाई दे रहे है आपको नजर रखते हुए दिखाई दे रहे है, आपको spike किया जारा है, आपको check out किया जारा है आपको social media पर या जिस भी through ये कर्श रखते हैं, चाहिए आप भर के आस पास रहते हैं, या long distance relationship है social medias के through, जिस भी through होश रके, आपके बारे में पता चल सके, खबर मिल सके, उस through ये वैक्ति मुझे आप पर नजर रखते हुए दिखाई दे रहे है आपके पार्टर मुझे थोड़े से भड़े के भी दिखाई दे रहे हैं, थोड़े से नाराज दिखाई दे रहे हैं, क्योंगि आपने इनके expectations फुल्फिल नहीं किया है आप बिल्कुल कुछ older कर रहे हो जो कि ये चाहते ही नहीं है, अपने लाइप का नई शुरुवात कर रहे हो, new beginning कर रहे हो आप खुश रहो रहे हो, आप happy रह रहे हो, आप बहुत खुश हो, आपके family में सब कुछ सही जा रहे है family के साथ time spent कर रहे हो, trip पर जा रहे हो, आपने खुद को बदल दिया है, change कर दिया है, अपना direction change कर दिया है, इनसे हट कर ये आपके partner का सोच मुझे दिखाई दे रहे है, इनके absence में आप कैसे इतना खुश रह सकते हो, happy रह सकते हो, ये आपके partner का सोच है ये इतना दुखी है, आपके रिस्ने में जो ठहराव आ गया है, कुछ नहीं हो रहे है, रुका हुआ है, उससे कितना उदास है, मायोश है, कि आप दोनों के विजबाच इतनी हो रही है और आपको की कितना खुश हो, happy हो, आपको देखकर लगी नहीं रहे है, कि आपको जराश अभी फर्क पड़ रहे है, कि आप दोनों के विजबाच इतनी हो रही है, आप दोनों अलग हो चुके हो, अलग हो तो ये चीच आपके पार्टनर में चिर्ण ला रही है, कि ये इतना परिशान है, दुखी है, इस no contact से आप से connect होने की कोशिश कर रहे हैं, जिसके through हो सके, और आपको तो कुछ फर्क है नहीं पड़ता आप दोनों की बिस्पाचीत हो, ना हो, आप change हो गए हो, बतल गए हो आपको कोई और friend मिल गए है, कोई और आ गए हैं आपके like में, आप इनको भूल चुके हो, भूल रहे हो यहीं इनको hurt कर रहे हैं, इनका सोच है आपके प्रती, universe मुझे बताए है, और क्या है मेरी विवश के partner की feeling, स्थोड़े से immature energy में दिखाई दे रहे हैं देखने पा रहे हैं, कि आप इनका इनका इंतिजार कर रहे हो, आप है इनका साथ चाहते हो, आपने क्या कुछ efforts किया है, कितना ज़्यादा आपने कोशिश किया है इस रिष्टे को चलाने की जबकि situation ऐसा यह है, जहां पर आपको ऐसा लगा कि बहुत मुश्किल है, यह जो रिष्टा है, relationship है, बहुत मुश्किल है इसको आगे बढ़ाना, grow करना, चलाना क्योंकि जिन से deal कर रहे हो, यह mature है, maturity में नहीं है यह सिर्फ अपने फर्स को देखे हैं, आपके फर्स को नहीं देख पा रहे हैं, यह पैक्ति कहीं न कहें universe मुझे बता है, मेरे वीवश के partner की feelings और क्या है, और क्या सोच रहे हैं मेरे वीवश के partner आज सुब़ मेरे वीवश के बारे में आपके बिना यह जो जिन्दगी है, जो situation है और जिस तरह से आपके बारे में सोच रहे हैं, देख रहे हैं, burden बन गहे हैं, overthink कर रहे हैं यह वैक्ति इनको समझ नहीं आ रहे हैं कि कैसे, ऐसे क्या करें जिससे आपका tension पास सके, आपके बारे में खबर ले सके, आपसे मिल सके, आपसे बाते कर सके आपको हैसास कराना चाहते हैं कि देखो मैं इस world में हूँ, मैं हूँ यहाँ, इधर, मैं इसी दुनिया में हूँ, जिस पर तुम्हारा ध्यान नहीं है, focus नहीं है आपको ऐसास कराना चाहते हैं शे, क्योंकि इनको तो यही लग रहे है, आपका ध्यान नहीं है इन पर, और क्या है इनकी feelings, यूनिवर्श मुशे बताएं, और क्या है, मेरे भीवर्श के पार्टनर की feelings, आपके बिना देखों तो life burden के लावा कुछ नहीं है इनका, काफी boring स होगे है आपके बिना, बस responsibility, work, तापके mature energy में आपके partner मुझे दिखाई दे रहे हैं, जहांबर इन से क्या mistakes हुआ है, यह क्या कर रहे है, दिखाई नहीं दे रहे है, जबकि चाहे तो आप से पापचित करके सब को short out कर शकते हैं, प्यार की बोली बोलकर, आपके रिष्टे में वाद बस spark लाज सकते हैं, ताज़ी लाज सकते हैं, बहार ला सकते हैं, romance ला सकते हैं, पर नहीं, इनको तो बस आपके side से चाहिए, ठीक है, fight खतम हो, आप करो, नई शुरुआत हो, आप करो, romance आयो Inner है रिष्टे में, आप करो, मिलने की बाते हो, आप करो, प्यार करो, सब कुछ करो पर आप करो एफ़र्स करो आप करो यह स्वैक्ति का सोच मुझे दिखाई दे रहे है और आपके साइड से ऐसर नहीं मिलता तो काफी उख़़े उख़़े से राते हैं इस्टबंड मुझे दिखाई दे रहे हैं मैच्चोर मुझे दिखाई दे रहा है काफ़ी चिड़ चिड़े से हो गए आपके पार्टनर आपके बिना साथ में नहीं हो तो यूनिवर्श मुझे बताएं मेरे वीवर्श के पार्टनर की फेलिंग्स और क्या है कि पता नहीं आप दोनों के बिच बात्चित होगी भी कि नहीं इनको हर सुबह, हर दिन एक उम्मीद होता है एक फोक होता है कि चलो आज बात्चित होगी आज के दिन हमारे बिच कुछ नया होगा कुछ स्टार्ट होगा हम फ्लोस आएंगे, दुरियां खतम होगी पर जैसे ही दिन ढलता है, रात होती है डार्क नाइट होता है वैसे इनका जो उम्मीद है खतम हो जाती है धीरे धीरे इनका जो उम्मीद है वो खतम हो रही है इनमे एक डर आरही है, इनमे एक फियर आरही है insecurities आ रहे हैं आपको खोने का, इनको ऐसा लग रहा है कि कहीं ये व्यक्ति आपको खो तो नहीं चुके हैं, कहीं आप लाइप में आगे तो नहीं बढ़ चुके हो, कहीं आप ये व्यक्ति के लिए आप, कहीं अब ये व्यक्ति अब आपके लिए कोई माइने तो नहीं रखते आपके पार्टनर मुझे अफसोस करते भी दिखाई दे रहे हैं अगर कभी इन होने आपको आपको लेकर कंफ्यूज रहे हैं यह आपको ऐसा फिल कराया कि आपको जो कनेक्शन है बर्डन बन गया है यह फर्स नहीं करते थे यह काफी मैच्योर एनर्जी में रहे हैं आपका डिस्रेस्पेक्ट किया है डिस्वैलीयो किया है हमेशा फोकस अपने वर्क या अपने रातों की निन उड़ी हुई थे ठीक है आज इस फ्यक्तिकल रातों को निन ऊड़ा हुआ है ठीक है वज़ा आपको आप दोनों के बेस सिच्वेशन है इनका फियर डर है कर राथ भी इस तो नहीं पाए देर रात आपके बारे में सोचते रहेरोते रहे अपसोच करते रहें यह दुरियां क्यों है आप दोनों के वीच कब मेटेगी आखिर तब आप दोनों सही से साथ में आओगे बर्डन बन क्या है यह situation इनसे जो mistakes हुआ है एक बोज तली दबे जा रहे हैं आपके पार्टनर किये मुझे क्या हो गया मैंने क्या गलती कर दिया मुझे उससे दूर्ट नहीं होना चाहिए था नहीं वह बहुत important है मेरे लिए मैं उसको खो नहीं सकता हो नहीं सकती इस वाले नर्जी में आपके पार्टनर मुझे दिखाई दे रहे हैं universe मुझे बताएं आज की दिन मेरे viewers और इनके पार्टनर इन दोनों के बीच क्या हो सकता है क्या possibilities है आज की दिन इन दोनों के बीच होनेगा क्या chances है क्या हो सकता है मेरे viewers और इनके पार्टनर के बीच आपको message मिनेगा guys इनके side से संदेश ये दे सकते हैं या कोई और third person आपको इन से related message दे सकते हैं संदेश दे सकते हैं किसी तरह का ठीक है यह तो social media के थूँ कुछ ने कुछ संदेश जानकारी information आपको मिले कि ठीक है अब को आज की दिन थोड़ा सा लग सकता है कि यह काफी मैचूर है, अभी भी मैचूरेटी इसमें नहीं आया है, इसका जो इनरजी है काफी मैचूर है आपको कुछ बड़ा नियूज भी मिल सकते हैं इनसे रिलेटेड ठीक है कि इस परशन के लाए पि कुछ खाश नहीं शल रहा है यह इस प्यक्ति ने कुछ खो दिया है, कुछ लॉश किया है रिलेशन्शिप में, क्यारियर में जॉब ले शोके हैं किसी तरह का बड़ा नियूज आपको मिल सकते हैं इनसे रिलेटेड और देखू इनके इनर्जी क्या होगी आज पूरा दिन या क्या होने का पॉसिबिलेटीज है तो मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है, यह जो आपके पार्टनर है किसी और शेयर आपके बार में इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं ठीक है कोई हैं आपके लाइब में जो की आपके घर आना जाना लगा रहता है या जिनको आप अपनी फैमिली के तरह टुरेट करते हो, मानते हो या कि घर के आस पाश राते हैं कोई भी वो शकते हैं, ठीक है वो आपके बार में जानकारी दे रहे हैं, इन्फॉर्मेशन इनको दे रहे हैं इन होने किसी को आपके पीछे लगा रखा है यूनिवर्श मुझे बताएं, और क्या पॉसिबिलिटीज है इनके बीच होने का और क्या कुछ हो सकता है आज के दिन आप दोनों के बिस बात्चीत हो सकती है, फानली, कुछ लोगों का ठीक है, तो जो बर्डन है, या ओवर्थिंक, जो इनर्जी है वो थोड़ा सा कम होगी, रिलिफ मिलेगी, कि हाम बात चीत तो हुआ इसके तरफ से मैंसेस तो आया, टेक्स्ट तो आया तो आपके पार्टनर कुछ लोगों के लिए आपको ओफर कर रहे हैं आपसे बात कर रहे हैं, ओफर किसी भी चीज का हो शकता है टियक है, work का हो शकता है, love relationship का हो शकता है आपके पार्टनर ऑश्टार्ट करेंगे, practically or casually, hi hello share इनका intention होगा, आपके साथ union करना, आपके साथ romantic relationship में आना आपको चूज करना, ठीक है, आपको चूज कर शकते हैं अगर इनके पास options है तो और आपके पास options हैं तो ये वैक्ति चाहता है या चाहती है आप इनको चूज करो ठीक है तो मुझे ऐसा दिखाई दे रहे है आपके पार्टनर कुछ ओफर कर रहे हैं कोई एक्षन ले रहे हैं बाचित करने की कोशिश कर रहे हैं जिससे आप दुनों साथ में आ रहे हो आप दुनों रिकनेक्ट हो रहे हो reconcile कर रहे हो union में आ रहे हो यह आपके रिष्टी कोई ना मिल रहा है ठीक है आप दोनों romantic time spent भी करते हो मुझे दिखाई दे रहे हो यह तो बात कर सकते हो चलो मिलते हैं साथ में आते हैं मुझे आप दोनों के बीछ romance भी दिखाई दे रहे हैं जो आप दोनों के बीछ confusion था burden था वो दूर हो रही है और finally दोनों साथ में आ रहे हो ठीक है आप दोनों मुझे साथ में आती वे दिखाई दे रहे हो जो भी unclarity है confusion है दूर करोगे blessings मिल रहे है आपके रिस्ते को universe का आपके अपनों का clear हो रही है चीज़े confusion अगर था तो ठीक है आप दोनों के वे सब को short out हो रहे है जो problems थी confusion था वो दूर हो रहे है और क्या हो सकता है universe मुझे बताएं मेरे universe और इनके partner के वीच और क्या हो सकता है आज के दिन क्या कुछ possibilities है वाव आप दूनों शाथ में आ रहे हो ठीक है romance करते हो मुझे दिखाए दे रहे हो लवी डवी वाले energy में दिखाए दे रहे हो आखों ही आखों से बात कर रहे हो communication हो रही है words की जूरत नहीं पढ़ रही है एक दूसरे को understand कर रहे हो समझने की कोशिश कर रहे हो एक दूसरे पर बहर पूर प्यान लुटा रहे हो मेरे रहे हैं आपको आपको अहसास हो रहे है यह जो व्यक्ति है मेरा soulmate है twin flame है वो अहसास कर रहे हैं मुझे इसके साथ ही आगे बढ़ना है मैंने अहसास कर लिया है मेरा सच्चा प्यान यही है true love है मेरा इसके बिना जिन्दगी का गुजारा नहीं चल सकता दोनों यह अहसास करोगे दोनों को यह अहसास होगा ठीक है कई लोगों के बीच यह dream है daydream करोगे और कुछ लोग के बीच यह reality में हो रहे है आमने सामने आ रहे हो face to face meeting हो रहे है romance हो रहे है अपने प्यार के अहसास करा रहे हूँ अपने प्यार में डुबा रहे हो दोनों ही एक दुसरे को भीगा रहे हो ठीक है वाँ टेटेनर से तो एक possibilities मुझे दिखाई दिया है यह अपर जेमिनाई लिब्रेक वीरिश है Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Scorpio, Pisces और Taurus, Virgo, Capricorn तो यह रही आपकी reading like, subscriber, share जरूर के जेगा private reading बुक करना अच्छा हो description box एक आउट कर सकते हो एक बात और बता देती हूँ अगर आज की दिन आप दोनों शाथ में नहीं आ रहे हो तो 2 days 6 days 6 hours 6 weeks 6 year 2 weeks के अंदर आऊगे ठीक है आने वाला जो 2 months है 6, 2 2 months है 2, 2, 6 months है इस बेज आप दोनों reconcile कर शकते हो union में आऊगे ठीक है tension नहीं लेने का तो यह है guys आपकी reading Bye, take care, ख्याल रखें आप अपना God bless you Love you all, take care